नमस्कार दोस्तों, welcome to back Jaggu Gyan. आज हम फिर से आ गए हैं आपके सामने एक और personal loan app लेकर। इस ऐप से आप मात्र तीन मिनट के अंदर सात सौ पचास रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हो। दोस्तों, आज के टाइम में प्ले स्टोर में कई सारी लोन एप्लीकेशन अवेलेबल है। इनमें से बहुत सारी एप्लीकेशन फेक है जो हमारे साथ फ्रॉड करती है। लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सी एप्लीकेशन फेक है या कौन सी सही? दोस्तों, यह पता करने का आसान सा तीन तरीका है। पहला तरीका है, कोई भी ऐप से लोन लेने से पहले उसके बारे में रिव्यू ज़रूर पढ़ ले कि लोग इस एप्लीकेशन के बारे में क्या कह रहे हैं और क्या कमेंट कर रहे हैं। दूसरा तरीका है, कोई भी एप्लीकेशन आपसे लोन लेने से पहले किसी भी प्रकार की फ़ीस मांगे तो पक्का समझ लेना यह फ्रॉड है, क्योंकि जेन्युइन एप्लीकेशन कभी आपसे पहले फ़ीस नहीं मांगती, बल्कि आपकी लोन में से फ़ीस की रकम काट लेती है। और तीसरा तरीका है, आप हमारे साथ जुड़े रहिए। इस चैनल में हम जो भी एप्लीकेशन के बारे में बताते हैं उसकी पहले पूरी रिसर्च करते हैं, उसके बाद ही वीडियो के जरिए आपके सामने लाते हैं, जिससे आपको आसानी से लोन मिल सके और आपके साथ कोई फ्रॉड ना हो। तो दोस्तों, आज हम जिस पर्सनल लोन एप्लीकेशन के बारे में बताएंगे उसका नाम है branch personal loan app. दोस्तों, branch app एनबीएफसी और आरबीआई रजिस्टर है और यह ऐप इंडिया के साथ साथ केन्या, नाइजीरिया और तंजानिया में लोन प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम branch app पे रजिस्टर करना और लोन के लिए अप्लाई करने की पूरी प्रोसेस जानेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना। अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें, जिससे हमारे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। So let's start the video. दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वाले ऐप की लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके ये ऐप को इंस्टॉल करना है। 4.5 की रेटिंग है इस ऐप की और 10 मिलियन प्लस डाउनलोड है। इस ऐप के फीचर की बात करें तो यह एक Indian faster personal loan app है। यहाँ पर आप सैलरी स्लिप के साथ 2 लाख का बड़ा लोन अनलॉक कर सकते हो। लोन सिर्फ 3 मिनट के अंदर डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में आ जाता है। यहाँ पर फ्लेक्सिबल ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पर आप unlimited free CIBIL score check कर सकते हो। Twenty four by seven customer support मिलता है और 100% ट्रांसपेरेंसी है, कोई भी हिडन चार्ज नहीं लगता। दोस्तों, इसकी डिटेल की बात करें तो यहाँ पर आप सात सौ पचास रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हो, जिसका टेन्योर टाइम 62 डे से लेकर 6 मंथ का रहेगा और 2% से 3% तक इंटरेस्ट लगता है। इसके अलावा यहाँ पर सारी डिटेल दी गई है, आप चाहे तो पढ़ सकते हो। सबसे पहले इस ऐप को ओपन करके इसके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ ओपन पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है और फिर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने इस वाला पेज ओपन होगा। इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। इस ऐप में आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है तो पहले वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे और नया अकाउंट बना रहे हो तो दूसरे वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। हम यहाँ पर नया अकाउंट बना रहे हैं इसलिए दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस पेज में पहले आपकी कंट्री सिलेक्ट करनी है और फिर फ़ोन नंबर या फेसबुक से रजिस्टर करना है। हम सिंपली यहाँ पर फ़ोन नंबर से रजिस्टर करेंगे।
इसके लिए रजिस्टर विथ फ़ोन नंबर पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है और रजिस्टर न्यू अकाउंट पर क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो यहाँ पे ऑटो जनरेट हो जाएगा। तो अब आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आप इस ऐप के डैशबोर्ड में आ जाओगे। यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करने के लिए इस लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो सात सौ पचास रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का लोन आप स्टेप बाय स्टेप ले सकते हो। तो यहाँ पर simple start your loan application पर क्लिक करेंगे। तो अब आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन होगा जिसमें आपको कुछ परमिशन अलाउ करनी है। यहाँ पर सिंपली अलाउ एक्सेस पर क्लिक करके सब परमिशन अलाउ कर देंगे। इस वाले पेज में आपको अपनी आईडी सिलेक्ट करनी है, जिसमें आधार कार्ड या वोटर आईडी में से कोई भी एक सिलेक्ट कर लेनी है। हम सिंपली यहाँ पर आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो अब आपको अपना आधार कार्ड का फोटो अपलोड करना है और एक अपनी सेल्फी अपलोड करनी है। तो यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का फोटो क्लिक करना है। यहाँ पर आप अपना फोटो रिटेक करना चाहते हो तो कर सकते हो, वरना सबमिट कर दे। यहाँ पर पेज थोड़ा लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड का बैक फोटो क्लिक करना है और फिर रिटेक करना चाहते हो तो कर सकते हो, वरना सबमिट कर दे। यहाँ पर पेज फिर से थोड़ा लोडिंग लेगा और फिर आपको अपनी एक क्लीन सेल्फी क्लिक करनी है। यहाँ पर भी आप रिटेक लेना चाहते हो तो ले सकते हो, वरना सबमिट पर क्लिक कर दे। अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आपको अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है। यहाँ पर अपना फुल नेम एंटर करना है, यहाँ पर पान कार्ड एंटर करना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, यहाँ पर जेंडर सिलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर अपनी सिटी एंटर करनी है, पिन कोड एंटर करना है, स्टेट सिलेक्ट करना है, ईमेल आईडी एंटर करनी है और बॉक्स पे टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। इस वाले पेज में आपको बैंक नेम और बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना है। सबसे पहले बैंक नेम में क्लिक करके अपनी बैंक सिलेक्ट कर ले। उसके बाद नीचे अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर कर दे और सिंपली सबमिट पर क्लिक कर दे। तो यहाँ पर पेज थोड़ा लोडिंग लेगा। अब आपके सामने लोन ऑफर वाला ऐसा पेज आ जाएगा और आपको लोन अमाउंट दिखाई देगी। यहाँ पर हमें 750 और 1200 का लोन ऑफर हुआ है, इनमें से कोई भी हम अभी ले सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हमें कम अमाउंट का ही लोन मिलेगा। जैसे जैसे टाइम टू टाइम रीपेमेंट करते जाएंगे वैसे वैसे लोन अमाउंट इंक्रीज होती जाएगी। तो अब अमाउंट सिलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। इस वाले पेज में आपको लोन रीपेमेंट टर्म सिलेक्ट करना है। इसके लिए सिलेक्ट लोन टर्म्स में क्लिक करके वन मंथ या टू मंथ कोई भी एक सिलेक्ट कर ले। लोन की पूरी डिटेल जानने के लिए व्यू लोन डिटेल पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप लोन की सारी डिटेल देख सकते हो और रीपेमेंट शेड्यूल भी देख सकते हो।
अब लोन के लिए अप्लाई करने के लिए सिंपली हम बैक जाएंगे और यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो अब आपके सामने कंफर्म डिपॉजिट अकाउंट वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी लोन अमाउंट दिखेगी और उसके नीचे आपका बैंक का नाम और अकाउंट नंबर दिखेगा। तो अब लोन लेने के लिए सिंपली अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करोगे तो मात्र तीन मिनट के अंदर आपका लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में डिपॉजिट हो जाएंगे। मुझे अभी लोन की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं अभी अप्लाई नहीं करता, लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ से लोन मिल जाएगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना और इस ऐप से लोन लेने में आपको कोई भी परेशानी आई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपकी ज़रूर मदद करूँगा। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।